गुड मानिंग योकेजी क्लास कैसे हो आप? बच्चो आज आपका हिंदी कर्षिप कटान है तो चलिए हिंदी कर्षिप के बुक निकालिए आज हम अब्यास करेंगे आपका चंदर बिंदू की मात्रा का अब्यास ये तो आपने पाड़ लिया है ओके देखिए यहां पे चा है चा के उपर चंदर बिंदू है तो चा दो चान यहां उपर भी लिखा हुआ है डॉट में भी आपको चान लिखके दे रखता है आपने पैंसिल चलानी है और चान को लिखना है और बागी लाइन्स में भी आप चांद लिखेंगे ओके पुर देखो आ के उपर चंदर बिंदू तो आँखो आँख देखे यहाँ पे डॉट में भी आँख लिखे दे रखा है आपको तो आपने क्या करना है पैंसल चलानी है और आँखो लिखना है बागी लाइन्स में भी आप लिखेंगे देखे जब हम इसका उचारण करने तो हमारी नाक और मूँचे उसका क्यार रहे दुने निकल रही है ना पुर देखे बा में चंदर बिंदू तो बांसुरी बांसुरी देखे यहाँ पे भी डॉर्स में भी आपको बांसुरी लिखके दे रखा है आपने पैंसल चलानी है और बांसुरी को लिखना है बागी लाइन्स में भी आप लिखेंगे इसको फिर है आपका ओ के उपर चंदर बिंदू तो अंगूठी यहाँ पे भी आपको अंगूठी लिखी है डॉर्स में भी आपको अंगूठी लिखके दे रखी है आपने पैंसल चलानी है और अंगूठी को लिखना है बागी लाइन में भी आप अंगूठी लिखेंगे सबसे उपर आप classwork जरूट डालेगा डे, आपका Saturday, date आपकी 20, month to year 21 आगे बढ़ते हैं, इसमें है आपका वाक्या रचना तो इसमें देखें वाक्या रचना में क्या है आपका अंग की मातरा और चंदर बिंदू, दोनों का यूज हो रखा है एकी मातरा का भी है, आपके भी है ओके, अब देखें रो, रो के उपर चंदर, शोरी, अंग की मातरा है तो रंग, जो, न, रंजन, फिर वा, नि पिर देखो, चा, चा के उपर चंदर बिंदू तो क्या हो गया? चा, दो, चांद, पुर गा, गौग के उपर चंदर बिंदू गा, वो, गाउं में रहते थे ओके? रंजन, वो, नि, रंजन, चांद, पुर, गाउं में रहते थे अब देखें, नीचे वाली लाइन में, डॉर्स में आपको लिक के दे रखा है आपने पैंसिल भी चलानी है उसके उपर और साथ में मूँ से भी बोलना है जो वाकिया आप लिख रहे हैं उसे मूँ से भी बोलना है रंजन, वो, नि, रंजन, चांद, पुर, गाउं में रहते थे ये आपका क्लास वर्क है दोनों ही आपके क्लास वर्क है होमवर्क में मैं आपको दे रही हूँ अहा, अहा की मातरा का अभ्यास जिसे हम अंग, अहा, बोलते हैं ना लास्ट में जिसमें क्या लगते हैं, आपके दो बिंदू लगते हैं लास्ट में, ओके, जिसे हम विसर्ग कहते हैं तो ये आपके हुमवर्ख में देरी हुम है आपका देखे चो चो में अहा की मात्राएं हैं तो चो आपका क्या हो जाएगा चो अह चो बोल रहे हैं तो अहा का उचारण भी उसके साथ हो रहा है पिछे से जो मात्रा हैं आपकी क्या है अहा की प्राताह अहा जब हम प्राताह बोल रहे हैं तो अहा का उचारण भी हो रहा है नमह हो रहा है ना पिर दुख आपका अहा का भी उचारण इसमें हो रहा है ओके फिर वाक्य रचना में प्राताह इस्वर की उपासना किया करो तो यह क्या है आपका होमवर्क में है जो आपने क्या करना है होमवर्क में इसको करना है यह वाला भी और यह वाला भी आप आराम से कीजिएगा जब आप लिखते हुए मूँ से भी बोलेगा ओके बच्चो यह वैसे इतना ही काम है यह आपका क्लास वर्क है चंदर बिंदू की मातरा वाले शब्द का और आहा की मातरा वाले का आपका होमवर्क है तो आप अच्छे से करना साथ में मूँ से भी बोलना और लिखते रहना ओके तो आप कीजिए अपना काम ओके बच्चो झाले बच्चो